जिंदगी कैसे जिए मैं आपको बताऊं? जैसे ये महिला पापड़ को सेकती है ना, बस उतनी सावधानी से आप जीवन को जी लो, कभी भी आपके कर्मों का बंधन नहीं होगा। एक लाइन में पूरे जीवन मन का मंत्र मैंने दे दिया, नोट कर लो दिमाग में, मन की डायरी में उतार लो। घर में आज जाकर देख लेना, आपकी धर्मपत्नी, आपकी माँ, आपकी बहन या आपके घर की कोई महिला सदस्य, और जब वो पापड़ सेक रही है उस पापड़ को सेकते हुए देख लेना और ठीक वैसे अपना जीवन जीना शुरू कर देना। जितनी सावधानी पूर्वक, जितनी सजगता पूर्वक, जितनी जागरूकता पूर्वक एक महिला पापड़ को सेकती है, उतनी सजगता पूर्वक जब कोई व्यक्ति अपने जीवन को जीना शुरू कर दे तो उसके कर्म के बंधन होने बंद हो जाते हैं। वो अपनी मुक्ति की राह अपने जीवन में प्राप्त कर लेता है, वो मुक्ति के सोपान पर चढ़ना शुरू हो जाता है, उसके कदम मुक्ति की ओर। याद करो महिला पापड़ कैसे सेकती है, और भाई साहब क्या हालचाल है, हाँ ठीक है ठीक है, ऐसे सेकती है क्या, है? अगर वो मोबाइल पे गप्पे मारते मारते पापड़ सेकेगी तो पापड़ की पपड़ी बन जाएगी, है? याद करो कैसे पापड़ सेकती है, भले ही बात आपसे कर रही है पर नजर किस पर है, है? बस संसार में जीने की विधा जिस व्यक्ति को यह प्राप्त हो गई कि जैसे महिला पापड़ को सेकती है, बात भी कर रही है, आवाज भी सुन रही है, अगर सासू मां उसके बारे में कोई टिप्पणी कर रही है किसी से तो पूरा ध्यान उधर है, पर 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 उसकी नजरें पापड़ पर केंद्रित है। केवल इतना सा बताओ, अगर दो सेकंड का ध्यान चूका तो क्या होगा? अब बुद्धि लगाओ क्या होगा मीरा प्रभु, क्या होगा अगर दो सेकंड का ध्यान चूक गया पापड़ सेकते हुए तो क्या होगा? बुद्धि लगाइए, पापड़ जल जाएगा ना। बस इन माताओं से जीवन का ये पाठ पढ़ लो कि दो सेकंड के लिए अगर ध्यान चूक गया तो पापड़ जल जाएगा। ऐसे हमारी जिंदगी है, दो सेकंड के लिए अगर अंतरात्मापन से ध्यान उतर गया और बहिरात्मा में उतर कर आ गए तो वापस संसार की धारा शुरू हो जाएगी। क्योंकि संसार में बहने के लिए छोटा सा निमित्त काफी होता है। अंतरात्मा और परमात्मा तक पहुंचने के लिए तो ज्ञानी पुरुष चाहिए, गुरुजन चाहिए, उनका दिव्य मार्ग चाहिए, हाथ पकड़ने के लिए चाहिए। यूं तो यूं समझे, ऊपर चढ़ने के लिए पानी के लिए यंत्र चाहिए, पर ऊपर से नीचे आना हो तो अपने आप उतर जाता है। मनुष्य के मन की गति पानी की तरह है, जैसे यंत्र से पानी ऊपर चढ़ता है वैसे मंत्र से मनुष्य का मन ऊर्ध्वारोही होता है। यंत्र पानी को चढ़ाता है और मंत्र मनुष्य के मन की गति को ऊपर उठाता है। मैं जो आपको जीवन का पाठ दे रहा हूं, मैंने कहा आप सिद्धासन में बैठ जाओ, पद्मासन में बैठ जाओ, सबसे बढ़िया है ना सुखासन में बैठ जाओ, ठीक है ना, पलथी मार ली आराम से, जिस आसन में आप आधे घंटा आराम से बैठ सकते हैं उसमें आप बैठ जाओ। और हाँ, मैंने हाथ की जो मुद्रा बताई, पहली मुद्रा मैंने कही योग मुद्रा, वो है तीर्थंकरों की मुद्रा, सिद्धात्माओं की मुद्रा। उल्टा हाथ, उल्टे के आगे सीधा हाथ, यूं मोड़िए यूं मोड़िए, गोद में ले आइए, हो गया ना। आप कभी भी मंदिर में जाएंगे, देखो देखो, फिर देख लो, फिर देख लो, फिर देख लो, यूं उल्टा हाथ सीधा हाथ, पहले उल्टा हाथ लाए, उल्टे के ऊपर सीधा लाए, दोनों अंगूठों की पोर हम्म, आपस में सटा लीजिए, यूं मोड़िए और यूं गोद लेकर बैठ जाइए। हाँ, दूसरी एक मुद्रा है, उसका नाम है ज्ञान मुद्रा। आप उसमें भी बैठकर ध्यान कर सकते हैं, वो भी अच्छी है, और वो है यूं बैठकर। इसको ज्ञान मुद्रा कह दो, चिन्मय मुद्रा कह दो। आप यूं बैठ सकते हैं, अंगुली का पोर अंगूठे से छू सकते हैं या अंगुली का पोर अंगूठे के मध्य भाग पर ला सकते हैं। कुल मिलाकर इन मुद्राओं के पीछे मूल भाव है मनुष्य का मेरुदंड सीधा रहे। लटक कर कभी भी ध्यान नहीं हो सकता है। ध्यान जब भी होगा जब व्यक्ति चार्ज रहेगा। क्या रहेगा? चार्ज रहेगा। तो हम दोनों में से कोई भी मुद्रा का हाँ, ध्यान शुरू करने से पहले हम किसी भी प्रकार का त्राटक भी कर सकते हैं। कैसे त्राटक करें? जैसे दिया जल रहा है तो जलते हुए दिए पर अपनी दृष्टि को केंद्रित कर ली। जैसे सूरज उग रहा है तो उगते हुए सूरज पर अपनी नजरें केंद्रित कर ली। जैसे फूल खिल रहा है तो खिलते हुए फूल पर नजरें केंद्रित कर ली। कोई संगीत बज रहा है तो संगीत की ध्वनि पर अपने आप को केंद्रित कर ली। कोई भी एक त्राटक का मतलब होता है कोई भी एक बाहर के निमित्त को पाकर अपने चित्त को एकाग्र करना। त्राटक एक काम करता है, ध्यान एक काम करता है, सौ जगह पर भटकते हुए मन को एक जगह पर लाना, इसका नाम त्राटक और ध्यान है। लेकिन वो एक जगह पर आए हुए मन से भी अपने आप को मुक्त कर लेना, इसी का नाम साधना और समाधि है। जो एक जगह पर मन आ गया है, सौ जगह पर भटकते हुए मन को आपने, जैसे आपने नवकार मंत्र का जाप शुरू किया, बहुत धैर्यपूर्वक, बहुत शांतिपूर्वक, बहुत आनंदपूर्वक, 108 के बजाय 27 बार चलेगा, 27 के बजाय 9 बार चलेगा, 9 के बजाय 3 बार चलेगा और 3 के बजाय एक बार भी चलेगा, पर नो हड़बड़ी है, नो हड़बड़ी है, तो भागा दौड़ी नहीं, बहुत धैर्य और शांतिपूर्वक पहले नवकार मंत्र का कैसे करें नवकार मंत्र का ध्यान, पहले उसका उच्चारण कीजिए, फिर उसके आज्ञा चक्र पर प्रकाश में ओम का ध्यान कीजिए, प्रकाश में मंत्र का ध्यान कीजिए, फिर अपनी श्वासों श्वास की धारा के साथ श्वास बाहर जा रही है नमो अरिहंताणम, श्वास अंदर जा रही है नमो सिद्धाणम, श्वास बाहर आ रही है नमो आर्ययाणम, श्वास भीतर जा रही है नमो उवज्झायणम। हमने श्वासों श्वास में मंत्र का रमण करना शुरू किया, तब वो हमारे भीतर रमता है। मंत्र को रमाना पड़ता है, मंत्र को साधना पड़ता है। मंत्र का मतलब होता है जो हमारे मन को बांध ले, जो हमारे मन को निर्मल कर ले, जो हमारे मन को एक धारा में लेकर आ जाए। तो इसके लिए जरूरी है, आपको पता है शरीर और आत्मा इन दोनों के बीच जो सेतु का काम करती है उसका नाम श्वास है। क्या है? दिमाग लीजिए, शरीर और आत्मा इन दोनों को जोड़ कर रखने में जो सेतु का काम करती है उसका नाम क्या है? श्वास। इसलिए कहते हैं ना, उसकी श्वास रुक गई यानी जिंदगी चली गई। तो श्वास को साधने के लिए हमारी सांसों को हम कैसे निर्मल करें? आती जाती श्वासों श्वास में मंत्र का जाप किया और उसके बाद जब सब तरफ से विकल्पों से मुक्त हो गए, तब अपने आज्ञा चक्र पर आ जाएं, ब्रह्मरंध्र पर आ जाएं, अपने सहस्रार पर आ जाएं, अपने मस्तिष्क के ललाट भाग पर प्रकाशमय स्वरूप में आ जाएं। और वहां पर आने के बाद अब जो आपका मंत्र है, जिसको आपने पंद्रह मिनट तक पहले उच्चारण किया, फिर उद्घोष किया, फिर उसका श्वासोश्वास रमण किया, फिर उसके प्रकाशमय स्वरूप का ध्यान किया, अब आप भीतर में उतर करके, अब भीतर में उतर करके उस मंत्र में डूबने का आनंद लीजिए। तब वो मंत्र आपकी आत्मा के साथ, आपकी चेतना के साथ एकाकार होगा। तब वो क्या होगा? आपकी चेतना के साथ एकाकार होगा। एक बात तय है, साधना और सिद्धि के जितने भी मार्ग हैं, बाहर एक भी नहीं है, सब किधर है? बुद्धि लगाओ, भीतर है। हाँ, बहनों के लिए ध्यान करने का और अच्छा समय हो सकता है, और वो है दोपहर का समय, ठीक है ना भाई। सुबह सुबह जल्दी रहती है बच्चों का नाश्ता वास्ता तैयार करना, शाम को फिर बड़ों के लिए खाना वाना बना, पर दोपहर का समय है, बच्चे स्कूल चले गए। जब ये कोरोना काल खत्म हो जाएगा तो स्कूलें खुलेगी, तो बच्चे स्कूल चले गए और बड़े यानी पुरुष लोग दुकान चले गए। अब आप घर में अकेले हैं, आपके पास तीन विकल्प हैं। नंबर एक, मोबाइल उठाओ, टाइम पास करो। नंबर दो, टीवी ऑन करो, टाइम पास करो। नंबर तीन, पड़ोसी को बुलाओ, टाइम पास करो। ये सब काम तो करते हैं, आओ अब टाइम को सार्थक करो, और वो है मोबाइल का स्विच ऑफ कर दो, साइलेंट कर दो। पति को बता दो एक से दो में ध्यान करती हूँ, कृपया उस समय फोन ना करें ताकि आपको व्यवधान ना हो। या तो स्विच ऑफ कर दो या साइलेंट कर दो, और एक छोटी सी पट्टी कंप्यूटर में से निकाल लो, एक से दो, एक से डेढ़, डेढ़ से दो मेरा ध्यान का समय है, कृपया कोई अंतराय न दें। कोई आएगा तो भी आपको कोई अंतराय नहीं देगा। दोपहर में शांति से बैठकर, बजाय तेरी मेरी इधर उधर की, यहाँ वहाँ की, इधर उधर की, मोबाइलों में व्हाट्सएप और मोबाइलों में फेसबुक और मोबाइलों में यूट्यूब, इन सब में अपने केवल अंगूठे चला चला के मैं कई बार सोचा करता हूं, ये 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 एकलव्य से अंगूठा ही क्यों मांगा गया? हम्म? द्रोणाचार्य ने एकलव्य से अंगूठा क्यों मांगा? अरे यार बहुत सारी चीजें थी मांगने के लिए, अंगूठा क्यों मांगा? उन्हें पता था एक दिन ऐसा आएगा जब आदमी अपने अंगूठे से केवल यूं ही टाइम पास करता रहेगा, तो अंगूठा हटा दो तो कम से कम ये जो व्हाट्सएप की फाइलें, यूट्यूब की फाइलें, फेसबुक की फाइलें, ये जो अंगूठा चलाता रहता है, ये टाइम पास बंद हो जाएगा। मैं अनुरोध कर रहा हूं, अगर हम अंतरात्मा में उतरना चाहते हैं, सावधानी रखें। सुबह का समय ज्यादा अच्छा है, न हो दोपहर में बैठ सकते हैं, सिद्धासन पद्मासन में बैठ सकते हैं, नीचे मोटा आसन लगाकर बैठ सकते हैं। श्वेत वस्त्र ध्यान में पहनना सबसे अच्छा है, क्योंकि श्वेत रंग शुक्ल लेश्या का परिचायक है, श्वेत रंग शुक्ल ध्यान का परिचायक है। ध्यान चार तरह के होते हैं, आर्त ध्यान, रौद्र ध्यान, धर्म ध्यान, शुक्ल ध्यान। ध्यान में ले लो, ध्यान कितने तरह के होते हैं? चार तरह के होते हैं। पहला है आर्त ध्यान, दूसरा है रौद्र ध्यान, तीसरा बोलो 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 है धर्म ध्यान, और चौथा है शुक्ल ध्यान। ये क्रमशः धीरे धीरे ऊपर उठते हैं। दो ध्यान इनमें अशुभ ध्यान है। ध्यान तो वो भी है पर वो अशुभ है।
सड़क पर कोई महिला चल रही है, अब आपके भीतर आर्त ध्यान, रौद्र ध्यान आएगा, आप लगातार उसको देखे जा रहे हैं, लगातार मन को कलुषित करते जा रहे हैं, मन को बिगाड़ते जा रहे हैं। ना बाबा ना, जो उम्र अब तुम्हारी परमात्मा के ध्यान करने की है, अब अब ये उम्र नहीं रही कि आप उन सब पर नजर डालें। भगवान कहते हैं ध्यान को मोड़ो। आर्त ध्यान का मतलब होता है शोक करना, रौद्र ध्यान का मतलब होता है उग्रता धारण करना, धर्म ध्यान का मतलब होता है शुभ भाव भीतर में लाना, और शुक्ल ध्यान का मतलब होता है उज्जवल भाव में जीवन को जीना। ध्यान में आ गया? आर्त ध्यान का मतलब है शोकपूर्ण जीना। कोई घर में बुरी घटना होगी, अब लगातार उसका शोक, लगातार उसका शोक। कई घरों में जाता हूं, बाप जी कहीं बताऊं हमारा पांच बेटा है पर एक बेटो गयो, वो हीरे जोड़ो बेटो थो बाप जी, अरे बाप जी कहीं बताऊं वो हमारो एड़ो बेटो थो, वो बाप जी हमारो एड़ो बेटो थो, वो बाप जी गए हुए पंद्रह साल हो गए उसको, पर फिर भी वो उसकी गोई गाती रहेगी, वो मारो बेटो एड़ो थो, वो मारो बेटो एड़ो थो। मेरे मन में आता है जीव कैसा होता है, जो चीज हाथ से निकल गई उसका तो रोना रोता है, और जो चीज हाथ में है उससे हाथ से बिसराता है। इसलिए आपको मालूम है किसी भी सास के अगर दो बहुएं हैं, एक बहू साथ में है और एक बहू परदेश में है, वो किसकी तारीफ करेगी? किसकी करेगी? बोलो बोलो। साथ में उसकी नहीं करेगी। बेचारी वो दिन भर खट रही है, दिन भर खाना बना रही है, दिन भर बर्तन धो रही है, घर के झाड़ू पोंछे भी कर रही है, काम काज कर रही है, तुम्हारे पोते पोतियों को संभाल रही है, और जरूरत पड़ने पर आप बीमार पड़ गए दवाई ला कर दे रही है, गर्म पानी करके दे रही है, विक्स की मालिश कर रही है पतली में, तो भी उसको बार बार दिमाग में आते हैं मारे वाह वाली बहू है नहीं, वाह वाली, वाह वाह मुंबई में रहो जी की बहू वाली, एक बार छह महीने जाके वहां रह के आ जाओ, अक्कल ठिकाने न आ जाए तो मुझे कह देना है, तब पता लगेगा कि वाह वाली तो बिल्कुल काम के को नहीं, असली काम के तो या वाली है। वो दूर के डूंगर सुहावने लगते हैं। वो सुहावना नहीं होता जो दूर से सुहावना होता है, वो सुहावना होता है जो सुख दुख में हमारे काम आता है, हमारा सहयोगी बनता है, हमारे जीवन का हिस्सा होता है, हमारी सांसों सांस के साथ। इसलिए अब जो बहू आपकी बैठी है परदेश में, अब अमेरिका में बैठी है, कभी कदार फोन पे वाह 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 हाँ कर लेती है, मीठी मीठी बोल लेती है, आप दस दिन रहकर आ गए तो आपकी हाँ कर लेती है। इसके पास आप ढाई साल रहते हैं, दो साल रहते हैं, छह छह महीने रहते हैं, एक बार वहां एक साल रह के आ जाओ, फिर आपको पता लगेगा। इसलिए जो पास है ना उसका आनंद लो। जो चीज चली गई, जो हो गया अतीत वो हो गया व्यतीत है, जो हुआ अतीत वो हो गया व्यतीत। अब बीते का रोना रोने की बजाय वर्तमान का जो व्यक्ति आनंद लेता है, संसार इसी का नाम है कि या तो व्यक्ति बीते में रोता है या भविष्य में खोता है। क्या है?
संसार इसी का नाम है कि व्यक्ति या तो बीते के लिए रोता है या भविष्य में खोता है। साधना इसी का नाम है जब व्यक्ति वर्तमान का आनंद लेता है। इसलिए भगवान श्री महावीर के लिए जो शास्त्रों में शब्द आता है वो कहते हैं वो वर्तमान अनुपश्ची थे। भगवान महावीर क्या थे? वो वर्तमान की साधना करते थे, न तो वो अतीत के संस्कारों में जीते थे, न भविष्य की योजनाओं में जीते थे, वो केवल वर्तमान का आनंद लेते थे। श्री प्रभु की साधना वर्तमान की साधना होती थी। तो पहला होता है आर्त ध्यान, जब व्यक्ति केवल शोक में रहता है, मेरे साथ ऐसा क्यों हो गया, मेरे पति क्यों चले गए, मेरी धर्मपत्नी का क्यों स्वर्गवास हो गया, इस ध्यान से मुक्त करो। दूसरा होता है रौद्र ध्यान, व्यक्ति की उग्रता, स्वभाव में उग्रता, बोलचाल में उग्रता, रहन सहन में उग्रता और जीवन के की जाने वाली क्रियाओं में उग्रता, कषायों से व्यक्ति अपने आप को कसता रहता है, तब व्यक्ति के भीतर रौद्र ध्यान रहता है। लेकिन जीवात्मा को मुक्ति का मार्ग, संसार में जीने के लिए दो ध्यान होते हैं, आत्म ध्यान और रौद्र ध्यान। पर जब व्यक्ति को मुक्ति की साधना करनी होती है तब उसके हथेली में फिर दो ध्यान आते हैं। एक का नाम है धर्म ध्यान, तब वो शुभ भावों में जीता है, शुभ कर्म में जीता है, अच्छे कार्य करता है, वो दूसरों की भलाई के काम करता है, वो जिनके साथ रहता है उनका आनंद उठाता है, वो मन में क्लेश पैदा नहीं करता, वो मन में वैर भाव पैदा नहीं करता, वो मन में किसी का कषाय नहीं रखता। छोटी मोटी अगर गांठ बंधी हो तो उसको भी खोल देता है। और उसका अगला चरण है जब व्यक्ति वीतरागता की साधना करता है। ये धर्म ध्यान तो है वैराग्य की साधना, लेकिन जब व्यक्ति को अंतरात्मा में प्रवेश करके परमात्मा के लिए अपने कदम बढ़ाने पड़ते हैं तब उसके लिए चौथा चरण कहा गया, वो है शुक्ल ध्यान। तब उसकी उज्ज्वल दशा हो जाती है, पूर्णतया उज्ज्वल। अब उसके भीतर किसी प्रकार का क्लेश और कषाय का लेश मात्र नहीं रहता। वो शुक्ल ध्यान ध्याता ध्याता आत्मानंदी जीव बना हुआ, वह अंतरात्मा में प्रवेश किया हुआ, परमात्मा का ध्यान करता हुआ, शुक्ल ध्यान में डूबा हुआ मुक्ति की राह चुन लेता है, मुक्ति की यात्रा शुरू कर देता है, मुक्ति के लिए अपने कदम बढ़ा देता है। मेरे भाई, ये जो साधना का दिव्य मार्ग है, दो शब्द है, एक है मेडिसिन, एक है मेडिटेशन। शरीर में अगर रोग हो गए हों तो मेडिसिन काम की है, पर मन के रोगों को मिटाने के लिए एक ही चीज काम की है, वो है बोलो मेडिटेशन, वो है ध्यान, वो है हमारी भावपूर्ण अवस्था। भगवान कहते हैं ध्यान का मतलब ये नहीं कि तुम आधे घंटा बैठकर जी लो, ध्यान का मतलब है 24 घंटा ध्यान पूर्वक जियो। भगवान से पूछा गया हम कैसे खाएं, कैसे चलें, कैसे बोलें, कैसे जिएं, कैसे सोएं, कैसे काम करें कि हमारे कर्म बंधन न हो। तब भगवान ने मंत्र दिया, जयम चरे जयम चिट्ठे जयम आसे जयम सहे जयम भुंजंतो भासंतो पावम कमनम न बंदई। जयना पूर्वक यानी ध्यान पूर्वक चलो, ध्यान पूर्वक बोलो, ध्यान पूर्वक खाओ, ध्यान पूर्वक चलो, ध्यान पूर्वक सो। संसार के प्रत्येक कार्य को ध्यान पूर्वक करो। उन्हीं के भोजन में सब्जी में कभी नमक ज्यादा और कम होता है जो ध्यान पूर्वक नहीं बनाते, उन्हीं की गाड़ी किसी से टकराती है जो ध्यान पूर्वक नहीं चलाते, उन्हीं के पांव मुड़ते हैं जो ध्यान पूर्वक नहीं चलते, उन्हीं से बोलने में चूक होती है जो ध्यान पूर्वक नहीं बोलते। बहनों याद करो तो कई माताओं के यहां पर एक निशान होता है, देखो याद करो, इधर में कई माताओं के यहां पर निशान हो जाता है, है ना? आप बताएंगे वो सोने की चूड़ी का निशान है, वो हीरे की चूड़ी का, वो काहे का निशान है? याद करो, हैं किसका? बोलो बोलो बोलो। तवे का नहीं, तवा बेचारा क्या निशान लगा सकता था? ये हमारी असजगता का निशान है। हमने ध्यान पूर्वक तवे के हाथ नहीं लगाया, रोटी नहीं फुलाई। इसलिए भगवान कहते हैं भोजन भी ध्यान पूर्वक बनाओ। ध्यान पूर्वक जो महिला भोजन बनाती है उसका एक सब्जी में दुगुना नमक और एक सब्जी में सिंगल नमक नहीं आता। आपको याद होगा अपन सब लोगों के जीवन में कई बार खाना खाते खाते गाल दांत के नीचे आया और खून आया। किस किस के आया? हाथ खड़ा करो। मेरे तो आया, मुझे मालूम है। दूध का धुला कोई नहीं है, मुझसे भी गलती हो सकती, आपसे भी हो सकती है। और हम सबको याद है कई बार भोजन करते करते और अचानक पता भी नहीं लगा गाल आया, उई! अरे यार पता ही नहीं लगा कैसे दांत के नीचे गाल आ गया। मैं बताऊं कैसे आ गया? मैं बताऊं, अगर आप ध्यानपूर्वक भोजन कर रहे होते थे। इसलिए साधक व्यक्ति का खाना पीना, उठना बैठना, चलना फिरना, शयन जागरण, विहार निहार, सारे काम ध्यानपूर्वक होते हैं। उसको बताना नहीं पड़ता कि ध्यान साधक व्यक्ति है। साधक व्यक्ति जब चलता है तो उसके चलने से एहसास हो जाता है, उसकी गति से, वो जितनी सजगता पूर्वक चलता है उससे एहसास हो जाता है ये ध्यानी है। जब वो भोजन करता है उसको भोजन करते हुए देखकर एहसास हो जाता है कि ये ध्यानी व्यक्ति है। जब वो बोलता है तो उसकी वाणी के उच्चारण से एहसास हो जाता है ये साधक व्यक्ति है, क्योंकि साधक व्यक्ति सजगता पूर्वक सारे काम करता है। गाड़ी उन्हीं की जाकर खंबे से टकराती है जो ध्यानपूर्वक नहीं चला रहे थे। अगर आप ध्यानपूर्वक खाना खा रहे होते न तो जीभ दांत के नीचे आती, न गाल दांत के नीचे आता। चूक कहां हुई? ध्यान की हुई। इसलिए जीवन के हर चरण में जिस चीज की सर्वाधिक जरूरत है उस चीज का नाम क्या है? सब बोलो, ध्यान। जीवन में जिस चीज की सर्वाधिक जरूरत है, पल पल सांसों सांस के साथ जिस चीज की जरूरत होती है वो ध्यान की जरूरत है। भगवान कहते हैं वह परम तत्व, वह परम स्थिति, वह परम चैतन्य दशा हमारे किसके भीतर? हमारे भीतर है। अपनी बात खत्म करूं उससे पहले घटना का आनंद आपको देता हूं। कहते हैं एक बहुत पैसे वाला सेठ एक गांव से दूसरे गांव की तरफ जा रहा था। उसके पास एक कीमती हीरा था। संयोग की बात थी कि उसके साथ जो एक आदमी था सहयात्री, उसने कहा सेठ साहब मैं भी आपके साथ चलूं? सेठ ने कहा चल दो भाई, दो दिन में रास्ता पार हो जाएगा, चलो एक से भले दो, दोनों रास्ता पार कर लेंगे। सांझ होते होते सेठ को एहसास हुआ कि जो मेरे साथ आया है ये ठग आदमी है, चोर आदमी है, ये साहूकार आदमी नहीं, सही आदमी नहीं, ये गलत नीयत से मेरे साथ आया। आदमी को पता लग जाता है, आंखें बोल जाती है कि आदमी की नीयत क्या है। तो सेठ को पता लग गया क्या कि ये ठग विद्या वाला आदमी है, ये ये कोई चोर आदमी साथ में आ गया। अब वो सेठ घबराया कि यार मेरे पास है हीरा, अब ये रात को चुरा लेगा, मुझे बाथरूम भी जाना पड़ेगा, मुझे निवृत्त होने जाना पड़ेगा, पानी पीने, मैं कोई ठेला अपना साथ ले लेके थोड़ी जाऊंगा, क्या करूं क्या करूं क्या करूं। हम उसने कहा ठग ने, भैया मैं थोड़ा बाथरूम जाके आ जाऊं। उसने कहा क्या जो निवृत्त हो क्या जो, वो चला गया। सेठ ने पीछे काम किया, अपने थैले में जो हीरा था निकाल के उसके थैले में डाल दिया। <laughs> देखना देखना बात जबरदस्त मैं आपको बता रहा हूं। आत्मज्ञानी व्यक्तियों ने ये जो घटना हमें कही है ना, ये हमारे जीवन के कल्याण के लिए और आत्म साधना के लिए कही है। सेठ ने काम ये किया कि वो अपने थैले में से हीरा उठा के ठग के थैले में डाल दिया और बड़ा निश्चिंत हो गया। पहले तो दिमाग में बड़ी चिंता थी, ये वो वो वो। अब सेठ गया, जैसे वो जाके आया, सेठ ने कहा मैं भी जाके आता हूं। अब पीछे ठग ने क्या किया होगा सोचो, किसका थैला तलाश है, खुद का या सेठ का? किसका किसका तलाश? सेठ का। एक एक चीज तलाश। उसने कहा यार मुझे किसी ने बताया था कि सेठ हीरा लेके रवाना हुआ है, इसके कर्मचारी ने बताया ये हीरा गया तो गया कहां। एक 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 चीज निकाल निकाल कर उसने चेक की, एक एक कपड़े कपड़े को झड़काया, पर हीरा नहीं मिला सो नहीं मिला। सेठ आ गया। जब वो सो गया तो उसके थैले में से निकाल के वापस अपने थैले में डाल दिया। सुबह गांव के करीब पहुंचे, ठग ने सेठ से कहा, सेठ साहब एक बात बताओ कि क्या क्या आप क्या सच्ची में हीरा साथ में लाए थे? हाँ हाँ लेके आए। वो चौंका, हीरा साथ में लेकर आए थे? हाँ लेकर आया था। तो उसने कहा फिर आपने रात भर उसको रखा कहां? कि तेरे थैले में। और तब ज्ञानी व्यक्तियों ने जीवन का हमें महान ज्ञान देते हुए जीवन का आत्मबोध दिया कि वह परम सत्य हमारे भीतर है, जगत का सत्य हमारे भीतर है। आदमी की आदत रहती है, चीज तो उसके भीतर है और तलाश बाहर रहती है। ठीक वैसे ही जैसे हीरा तो किसके थैले में था? ठग के, और तलाश कहां रह करता रह गया? बाहर में। भगवान कहते हैं बाहर से भीतर मुड़ो, भीतर के विकारों को समाप्त करो, मन की पवित्रता को जीवन में हासिल करो, बहिरात्मपन से मुक्त हो जाओ, अंतरात्मा में प्रवेश कर लो, परमात्मा का ध्यान शुरू कर लो। जो व्यक्ति इस तरह साधना के लिए अपने कदम बढ़ा देता है, आराधना के लिए अपने कदम बढ़ाता है, एक घड़ी, आधी घड़ी और आधी में पुनि आध, थोड़ी देर के लिए ही अगर हम अपने कदम बढ़ा देते हैं। फिर से अपनी बात दोहरा दूं, पत्नी मकान तक, समाज शमशान तक, बेटा अग्निदान तक, पर मेरे महानुभाव याद रखना, जीवन में किए गए अच्छे कर्म ठेठ भगवान तक साथ होते हैं। इसलिए अगर हम अपने जीवन के किए गए कर्मों को परमात्मा स्वरूप तक लेकर जाते हैं तो आज से अब नया कदम बढ़ाएंगे। जी लिए मोह माया तेरी मेरी टाबरों के लिए आप कितना भी इकट्ठा करके चले जाना, कोई टाबर जीवन में आपके जाने के बाद शुक्राना करने वाले नहीं है। दादा साहब गणो गणो धन्यवाद, आप मोरे वास्ते साढ़े तीन करोड़ रुपया छोड़ के गया ए है। और जब लोग कहेंगे ना इतना माल, अरे यार कोई खास माल तो मिला नहीं, केवल दो प्लॉट थे और तो कुछ मिला नहीं। मेरे भाई, अपने मन को बड़ा करो, अपने मन को उदार करो। रसरी आवत जात है सिल पर पड़त निशान, और करत करत अभ्यास के जड़मति मोहत सुजान। अगर हम धीरे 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 मोक्षानुगामी बन जाएंगे, मुक्ति के लिए अपने कदम बढ़ाएंगे, साधना के लिए अपने कदम बढ़ाएंगे, तय मानकर चलना, एक एक कदम, एक एक कदम, एक एक कदम तैयार केवल मन को करना पड़ता है, मन की दिशाओं को करना पड़ता है, अपनी भावनाओं को तैयार करना पड़ता है, अपनी सोच को तैयार करना पड़ता है, क्योंकि जैसे इंसान की सोच होती है जिंदगी वैसा ही रूप इंसान के सामने लेकर आती है। मैंने सहज में सवा घंटा कुछ अच्छी बातें आज आत्मानंदी बनकर है, स्वयं में उतर कर हम अपनी आत्मा का कैसे आनंद ले सकें, अपने भीतर कैसे हम उतर सकें, अपने आत्मा का परिवार, भीतर का आनंद, भीतर की मस्ती, भीतर की खुमारी, इन सब की मस्ती कैसे ले सकें। मैंने सहज में कुछ बातें अनुरोध की है। ओम शांति।